दिल्ली में बारिश के बाद एक कोचिंग सेंटर में पानी भरने से हादसा हो गया। पानी कोचिंग सेंटर के बेसमेंट में अचानक से भर गया। इससे वहां कई छात्र फंस गए। पानी भरने से तीन छात्रों की मौत हो गई है। घटना की जानकारी मिलते ही एनडीआरएफ की टीम मौके पर पहुंची। दिल्ली अग्निशमन विभाग के अनुसार शाम करीब सात बजे राव आईएएस स्टडी सेंटर नामक कोचिंग से जलभराव की सूचना मिली। घटना की जानकारी मिलते ही एनडीआरएफ की टीम भी मौके पर पहुंची। कोचिंग सेंटर में राहत और बचाव का कार्य पूरा हो गया है। दिल्ली के एक कोचिंग सेंटर में पानी भरने की घटना में सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे तीन अभ्यर्थियों की मौत को भारतीय जनता पार्टी, भाजपा ने रविवार को हत्या करार देते हुए आम आदमी पार्टी, आप सरकार पर निशाना साधा और जल मंत्री atishi के इस्तीफे की मांग की। भाजपा की दिल्ली इकाई के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने शनिवार को मध्य दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर में हुई इस घटना में मारे गए तीन अभ्यर्थियों के परिवारों के लिए तीन तीन करोड़ रुपए के मुआवजे की भी मांग की। दिल्ली पुलिस ने कोचिंग सेंटर के मालिक और कोऑर्डिनेटर को मामला दर्ज कर हिरासत में लिया। घटना को लेकर छात्रों में भारी रोष है। जान गंवाने वाले तीन स्टूडेंट केरल, तेलंगाना और यूपी के रहने वाले थे। सभी शवों को दिल्ली के राम मनोहर लोहिया शवगृह में रखा गया है। कोचिंग सेंटर में तीन स्टूडेंट्स की दर्दनाक मौत से छात्रों में आक्रोश है। विरोध प्रदर्शन भी शुरू हो गया है। उधर पुलिस प्रशासन इन छात्रों को समझाने में जुटा है। यही नहीं, पुलिस ने राजेंद्र नगर कोचिंग सेंटर बेसमेंट हादसे में इसके मालिक और कोऑर्डिनेटर हिरासत में लिया है। साथ ही अधिकारियों ने ये भी कहा है कि जो भी जिम्मेदार होंगे उन्हें बख्शा नहीं जाएगा। उधर दिल्ली सरकार ने मामले में मजिस्ट्रेट जांच के आदेश दिए हैं। फिलहाल सरकार और प्रशासन घटना की जांच और एक्शन में जुटी है। कई छात्रों ने आरोप लगाया कि रेस्क्यू ऑपरेशन शुरू होने में भी देरी हुई। पहले तो कोचिंग सेंटर ने मामले को दबाने की कोशिश की। हालांकि स्थिति बिगड़ने पर पुलिस और दमकल विभाग को सूचना दी गई। यही वजह है कि शाम सात बजे दमकल कर्मियों को सूचना मिली। हालांकि जब तक रेस्क्यू शुरू होता तो छात्रों के मौत की सूचना आने लगी। अधिकारियों के मुताबिक एनडीआरएफ, स्थानीय पुलिस और अग्निशमन विभाग की ओर से चलाए गए बचाव अभियान में दो छात्राओं और एक छात्र के शव मिलने की पुष्टि की गई है।
कोचिंग सेंटर की लाइब्रेरी में छात्रों की मौत पर स्टूडेंट्स में आक्रोश है। उन्होंने सरकार और प्रशासन पर निशाना साधा है। एक छात्र ने कहा कि सरकार से कोई आगे क्यों नहीं आता? जिम्मेदारी लेने वाला कोई नहीं है। हम चाहते हैं कि सरकार से कोई यहाँ आए और उन सभी छात्रों की जिम्मेदारी ले जो अपनी जान गंवा चुके हैं। वे अपने एसी कमरों से ट्वीट करके या चिट्ठी लिखकर किसी का भविष्य कैसे सुधार रहे हैं। दिल्ली में हुई दर्दनाक घटना पर यहाँ पढ़ाई कर रहे एक छात्र ने कहा कि हर साल बारिश में हमें सड़क पर घुटने भर पानी से होकर कोचिंग जाना पड़ता है। यह रूल है कि बेसमेंट में कोचिंग चल ही नहीं सकती। इसके बाद भी यहाँ सैकड़ों लाइब्रेरी और कोचिंग बेसमेंट में संचालित हो रहे हैं। आज पानी भरने की घटना से छात्रों की मौत हुई। कल आग की घटना से मौतें होंगी। ओल्ड राजेंद्र नगर हादसे पर आक्रोशित एक छात्र ने कहा कि एमसीडी कहती है कि यह एक आपदा है, लेकिन मैं कहूंगा कि यह पूरी तरह से लापरवाही है। आधे घंटे की बारिश में ही घुटने तक पानी भर जाता है। आपदा तो कभी कभी होती है। मेरे मकान मालिक ने बताया कि वह पिछले 10 से 12 दिनों से पार्षद से कह रहे थे कि नाली की सफाई करवाई जाए। आक्रोशित छात्र ने कहा कि हमारी पहली मांग है कि दोषियों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। तत्काल मांग है कि घायलों और मरने वालों की सही संख्या बताई जाए। आपदा प्रबंधन के लोगों ने मुझे बताया कि आठ से दस लोगों की मौत हुई है।